नमस्कार। क्या आप बड़े होकर किसान बनना चाहते हैं या आप अपने बेटों को भी किसान बनाना चाहते हैं? जी हाँ, इसी मुद्दे के साथ हम आपसे कुछ चर्चा करना चाहते हैं, कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, कुछ जवाब भी जानना चाहते हैं। तीन प्रदेशों में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी। मध्य प्रदेश में सरकार बनते ही कांग्रेस पार्टी ने किसानों का कर्ज माफ कर दिया, तो छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस की सरकार ने किसानों का कर्ज माफ कर दिया। राजस्थान में भी किसानों की कर्ज माफी की बारी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि वह जल्द ही इस पर फैसला ले लेंगे और फैसला ले लिया है, बस सिग्नेचर की दरकार है। वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी दावा कर रहे हैं कि किसान कर्ज माफी के जरिए वो के खेतों की जो खुशियां छिन गई हैं उसे वापस लेकर आएंगे। अब ये सवाल है, आप लोग इसका तला जवाब जरूर आप लोग तलाश रहे होंगे कि कर्ज माफी के जरिए क्या किसानों का कल्याण किया जा सकता है। तो मेरे ख्याल से तो कतई नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आजाद हुआ और आज जब हम दो हज़ार अठारह में हैं, तुलना करें तो क्या भारत में किसानों की संख्या बढ़ी है? भारत में आप हमेशा चर्चा सुनेंगे कि भारत की अर्थव्यवस्था कृषि पर निर्भर है, ये तो आप जरूर सुनेंगे, लेकिन ये आप जरूर सुनेंगे कि भारत ने उद्योग धंधों में बहुत तरक्की की है, भारत में बड़ी-बड़ी कंपनियां लगी हैं और भी भारत में बहुत सारे कार्य हुए हैं, लेकिन इन सब के बावजूद भारत का किसान पीछे क्यों है? क्यों है? किसानों की आत्महत्या करने की वजह क्या रही ऐसी? कई मौ-, कई कारण होते हैं उसके किसानों के, क्योंकि आप देखेंगे जमीन तो उतनी ही है जितनी खेती पहले होती थी उतनी में अब भी होती है। तकनीकों में इजाफा हुआ है, फसलों के पैदावार जरूर बढ़े, लेकिन क्या किसानों की आय बढ़ी? नहीं बढ़ी। वहीं केंद्र की मोदी सरकार हमेशा इस बात का दावा ठोक रही है कि हम तो दो हज़ार बाईस तक किसानों की आय दोगुना कर देंगे। दो हज़ार बाईस तक तो किसानों के अच्छे दिन आ ही जाएंगे, किसी भी कीमत पर अच्छे दिन आ जाएंगे। लेकिन क्या फायदा, किसानों की आय अगर आज चालीस रुपए अगर दिन की होगी तो दो हज़ार बाईस में अस्सी रुपए हो जाएगी। क्या होगा अस्सी रुपए में? महीने के चौबीस सौ रुपए में क्या करेगा वो? अपना पेट भरेगा, अपने बच्चों को पढ़ाएगा लिखाएगा, क्या करेगा वह? यह एक बड़ी समस्या हमेशा रही थी।
अब ठीक है, मान लीजिए मोदी जी की बात मान भी लिया जाए कि चलिए मोदी जी तो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, किसानों की आय बढ़ जाएगी। फिर ये सवाल पैदा होता है कि आज भारत में एक भी इंसान ऐसा नहीं है जो किसान बनना चाहता है, जो बड़ा होकर के यह कहे कि जी मैं किसान बनूंगा, या कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा आपको जो यह कहेगा जी मैं अपने बेटे को बड़ा होकर के डॉक्टर इंजीनियर नहीं किसान बनाऊंगा। कोई ऐसा व्यक्ति है? 125 करोड़ की आबादी में कोई ऐसा व्यक्ति है? अगर कोई ऐसा व्यक्ति है तो बताए, मुझे अभी तक तो कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला। अब 125 करोड़ लोगों में जब कोई किसान नहीं बनना चाहता तो वो दिन दूर नहीं जब खाने के लिए मार होगा। क्या खाओगे आप? कंपनियों में बनने वाले प्लास्टिक? क्या होगा इस देश का? कंपनियों में बनने वाले प्लास्टिक खा करके तो गुजारा नहीं हो सकता। अरे आप 5G से 8G में चले जाओगे, 8G से तो पेट नहीं भरने वाला है, खाना तो आपको अन्न ही है। हुँ? ये एक सवाल है। अब जो नेता यह कहते हैं कि ठीक है हमने तो किसानों की आय इतनी बढ़ा दी, किसानों के इतने हमने अच्छे दिन ला दिए, तो वो नेता क्यों नहीं अपनी राजनीति छोड़ करके किसानी करने जा रहे हैं? वो जाएं किसानी करें, खेती करें। उनको जब लग रहा है कि खेती में इतना ज्यादा लाभ है तो खेती करें, अच्छा फायदा होगा। सरकार के तो लोग यह भी दावा करते हैं कि बड़ी अच्छी हमने जवानों के लिए सुविधा कर दी, वन रैंक वन पेंशन दे दिया, जवान बड़े मौज में है, सीमा प्रहरियों की हमने बहुत रक्षा कर दी। तो जनाब आप अपने बच्चों को जरा भेज दी, भेज दीजिए कि वो जा कर के सीमा पर रक्षा करें। क्या भेजते हैं आप अपने बेटों को? आपके बेटे विदेशों में जाकर के पढ़ाई करते हैं, पता नहीं वहां से कौन सी डिग्रियां लाते हैं, लेकिन कुछ लोग तो ऐसे भी हैं, चलो फिल्म ट्राई कर लिए, फिल्म पिट गई तो चलो लोकसभा चुनाव लड़के पिताजी मंत्री हैं तो बेटा को टेंशन कहाँ है भाई, सांसद बन गए। अब वो लोग देश की सत्ता चला रहे हैं। क्या होगा, कैसे होगा कल्याण? इस सारे चीजों को आप तलाशिए। चले जाते हैं आप रैलियों में, राहुल गांधी जिंदाबाद, narendra modi जिंदाबाद, अरविंद केजरीवाल जिंदाबाद। अरे इनके नारे से ऊपर उठ के आप अपने कौशल को विकसित करिए, अपने हुनर को पहचानिए। किसी पार्टी, किसी व्यक्ति के झंडा ले जाने या नारा लगाने से आपके घर में खाना नहीं आने वाला है। वो लाखों समर्थक होंगे narendra modi के, अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी के। आज देश की स्थिति ऐसी है, कोई ऐसा व्यक्ति बता दे कितने लोग हैं जो पार्टी का झंडा उठाते हैं या राजनेताओं की जय जयकार लगाते हैं और उनके अपने बच्चों के लिए वो टाइम कहाँ निकाल पाते हैं।
कहाँ वो समय दे पाते हैं कि अपने परिवार को, क्या वो परिवार का भरण पोषण कर पाते हैं क्या? वही राजनेता चुनाव जीतते ही सबसे पहले जनता को भुलाता है, उसके बाद उन कार्यकर्ताओं को बुलाता है जिसकी वजह से वो सत्ता में आता है। इसका परिणाम आप बार बार देखते हैं। सोशल मीडिया पर मौजूदा समय में चल भी रहा है कि भाई साहब आपस में झगड़ा मत करिए, आपके ऊपर मुसीबत आएगी तो narendra modi या राहुल गांधी आपको बचाने वाले नहीं हैं। ये सारी चीजें हमेशा सोचने के लिए हैं, आप सोचिए विचारिए। अंत में हाल वही है कि आप लोग फिर ले चलेंगे किसी का झंडा, चलेंगे किसी के कारवां पीछे पीछे, कोई व्यक्ति आएगा जो कहेगा हम जहां खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू हो जाती है, चल चलेंगे उनके पीछे। क्या फर्क पड़ता है? अंग्रेजों ने हम पर राज किया, क्यों राज किया? क्योंकि हमने उनका समर्थन दिया। आज सौ साल बाद भी हमने ये, हम हर वक्त जलियांवाला बाग कांड के लेकर के हम तो फेसबुक ट्विटर हर जगह भाई शहीदों को हम श्रद्धांजलि देते हैं, शहीदों को सत सत नमन। लेकिन जनाब एक जवाब तो दीजिए कि जनरल डायर ने तो गोली चलाने का आदेश दिया, इस बात से हम सहमत हैं, लेकिन गोलियां किसने चलाई? वो जो सैनिक थे वो क्या भारत के नहीं थे क्या? किस देश के थे वो? दो से तीन हजार लोग आपके देश में राज करते हैं और यही मौजूदा समय में हो रहा है। राजनेता लोग आपका इस्तेमाल करते हैं और यह कहते हैं भाई आपके साथ हम तो हैं, आप हमारे लिए कत्ल करिए, कोई राम के नाम पे करे तो कोई मुल्ला के नाम पे करे, क्या फर्क पड़ता है, मरता तो इंसान है जनाब। हर एक वक्त अपने कौशल को विकसित करिए। चुनाव आएंगे, चुनाव जाएंगे, लोकतंत्र जिंदा था, जिंदा है, जिंदा रहेगा, इसकी आपको परवाह करने की जरूरत नहीं है। बस आप इंसानियत को जिंदा रखिए। लोकतंत्र मर रहा है या नहीं मर रहा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन मौजूदा समय में हमारी मर्यादा, हमारी इंसानियत मर रही है। नमस्कार, आप देखते रहिए lokseva News. उम्मीद है कि समर्थन मिलेगा आप लोगों का। देखते रहें।